Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे domande esame di guida के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि मैं अब सीरीज़ जो है वो स्टार्ट की है esame di guida की, तो अब ये उसका जो है वो सेकंड वीडियो है। इसमें जो है हम pneumatici tyres के बारे में बात करेंगे कि जो आपका एग्जामिनर है टायर से रिलेटेड आपसे कौन कौन से सवाल कर सकता है। जब guida start होता है, आपका टेस्ट लिया जाता है, उससे पहले ही एग्जामिनर जो है कुछ सवाल करता है। तो अगर टायरों की हम बात करें तो उसके तीन हिस्से होते हैं। एक होता है battistrada, जिसे गोटियां भी बोलते हैं, जैसे कि लाइंस बनी होती हैं ऊपर। एक होता है fianchi, ठीक है, ये जो ऊपर का हिस्सा होता है साइड का वो। एक होता है cerchio, जिसे रिम भी बोलते हैं, ये जो सिल्वर कलर का हिस्सा है तो इसको जो है वो रिम बोला जाता है। तो pneumatici जो है आप गाड़ी में बैठने से पहले ही वो आपको टायर के पास ले जाकर टायरों से रिलेटेड सवाल आपसे कर सकते हैं। उन सवालों में आपसे वो ये सवाल कर सकता है जैसे कि quale è la corretta misura delle pneumatici। वो कहता है कि जो साइज़ होता है, ठीक है, टायर का, वो ठीक टायर का साइज़ क्या होता है या कहाँ पर लिखा होता है। तो आप उसे बता सकते हैं कि जो misura है, जो साइज़ है टायर का, वो लिखा होता है, जो libretto होती है, ठीक है, जो गाड़ी के कागजात होते हैं उस पर टायर का साइज़ लगा होता है कि जो आपकी गाड़ी है उस हिसाब से आपके टायर का ये साइज़ होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं pneumatici in alternativa लिखा हुआ है, उसके नीचे जो है टायर के साइजेस लिखे हुए हैं कि इन तीन चार साइज़ में से आप कोई भी साइज़ के टायर जो हैं आप लगा सकते हैं अपनी गाड़ी में। तो इस तरह के domande जो हैं वो आपसे एग्जामिनर कर सकता है। तो आप उसको बता सकते हैं कि ये जो चीज़ है ये लिखी होती है misura scritta sulla carta di circolazione। उसके बाद आपसे सवाल किया जा सकता है quanto è la spessore minimo del battistrada delle pneumatici del veicolo। ये battistrada वाला जो सवाल है ये जब आप पढ़ते हो, ठीक है, जो तैयारी आप करते हो उसमें भी लिखा हुआ है कि कम से कम जो spessore है battistrada के वो कितने होने चाहिए। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं जो battistrada है, ठीक है, वो कम से कम uno virgola sei millimetri हो सकता है। अगर इससे कम हो तो फिर आपके टायर ख़त्म हो चुके होते हैं, फिर आप गाड़ी नहीं चला सकते, आपको टायर चेंज करने पड़ते हैं। इसको चेक करने के बहुत सारे तरीके होते हैं। कुछ जो है ये भी बताते हैं कि ये जो लाइनें हैं, ठीक है, टायरों के दरमियान, इसके अंदर कॉइन डाल के भी देखते हैं। तो अगर ये बिल्कुल क्लोज़ हो जाए, इसका जो 1.6 मिलीमीटर का जो फासला है ये ख़त्म हो जाए, बिल्कुल घिस जाए टायर, तो फिर आप टायर चेंज कर सकते हैं।
उसके अलावा जो है आपसे ये सवाल कर सकते हैं, come possiamo sapere che il battistrada è consumato। वो कहता है कि किस तरह से आपको पता चलेगा कि आपका battistrada जो है वो <clears throat> यूज्ड हो चुके हैं, मतलब टायर आपके बिल्कुल घिस चुके हैं। तो इसका आपने जवाब देना है, il battistrada è consumato quando lo spessore del battistrada è arrivata all'altezza del testimone। ये कहता है कि ये जो ये जो testimone है इसके लेवल पे जब ये battistrada आ जाए, बिल्कुल टायर घिस जाए, तो तब आपको पता चलता है कि battistrada जो है बिल्कुल consumato है, मतलब आपके टायर बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, घिस चुके हैं। इसके अलावा टायर का जो प्रेशर होता है, pressione di gonfiaggio, उसके बारे में भी सवाल किया जा सकता है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी यही था, जब मेरा एग्ज़ाम था guido का, तो मेरे से जो है टायर के अंदर जो हवा होती है उससे रिलेटेड ही सवाल पूछा गया था। बहुत सारे क्वेश्चन आपसे किए जा सकते हैं कि आपको, आप टायर को देख के बताओ कि इसकी हवा ठीक है नहीं ठीक, कम हो तो कैसा लगेगा, टायर कैसा होगा, कहाँ से ज़्यादा यूज्ड होगा, इस तरह के सवाल जो है वो किए जाते हैं। तो इसमें जो है आप बता सकते हैं, ठीक है। उसमें आपसे वो ये पूछ सकता है कि अगर आपके जो है टायर में troppo basso अगर हवा हो तो आपका टायर कैसा होगा, ठीक है। सवाल ऐसा हो सकता है, Cosa succede se la pressione di gonfiaggio è troppo basso। अगर आपके टायर में हवा कम है तो फिर जो है आप यहाँ पर बता सकते हैं, अगर तो आपके टायर में हवा कम है तो आपने उन्हें कहना है कि जो टायर के किनारे हैं वो ज़्यादा यूज्ड होंगे, मतलब कि वो ज़्यादा रोड पर रगड़ खाएंगे। Se lo pneumatico è troppo sgonfio si consuma i bordi, मतलब जो टायर के किनारे हैं वो लगेंगे ज़्यादा रोड पर अगर तो हवा कम हो। फिर एक और सवाल ये भी हो सकता है, Cosa succede se la pressione di gonfiaggio è troppo alto। अगर तो टायर में हवा ज़्यादा है तो टायर की कंडीशन क्या होगी, ये आपको पता कैसे चलेगा। तो उसमें जो है आपने आंसर देना है कि अगर हवा ज़्यादा हो, जो जो टायर का दरमियान का हिस्सा है वो जो है वो ज़्यादा यूज़ होगा, ठीक है, वो जो है ज़मीन पर लगेगा। और आप तीनों नीचे तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि किस किस तरह की टायर की कंडीशन हो सकती है। जो करेक्ट जो प्रेशर है, ठीक है, हवा का, उसमें जो है ये ग्रीन कलर का जो टायर बना हुआ है इस किस्म की शेप होती है। अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर हो तो आप देख सकते हैं दरमियान वाला जो टायर की कंडीशन है, ठीक है। <clears throat> अगर ज़्यादा हवा हो तो फिर टायर का जो दरमियान वाला हिस्सा है वो रोड पर लगता है। अगर तो कम हो तो फिर टायर बिल्कुल ऐसे नीचे की तरफ बैठ जाता है और जो किनारे हैं वो जो है यूज़ होते हैं, ज़्यादा रोड पर लगते हैं। तो इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। इसके अलावा आपसे क्वेश्चन किए जा सकते हैं टायर के ऊपर जो है उसकी जितनी मेजरमेंट्स हैं वो सारी लिखी होती हैं, उसका चौड़ाई, ठीक है, उसका डायामीटर, जैसे कि आप ऊपर देख सकते हैं हर टायर के ऊपर लिखा होता है। तो इसका भी पूछ सकते हैं कि ये जो लिखा है 195 इसका क्या मतलब है या ये क्या चीज़ को दर्शाता है या क्या चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन देता है। तो जो पहली चीज़ जो लिखी होती है, जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल दी है 195, तो अगर ये पहली जो चीज़ है वो बताती है लार्गेज़ा इन मिलीमीटरी, मतलब टायर की चौड़ाई बताती है कि इस टायर की चौड़ाई है 195, ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर पे लिखा है 55 आर, आर का मतलब है रेदियाले, और जो 55 है वो जो है बताता है अल्तेज़ा के बारे में। अल्तेज़ा कहते हैं हाइट को। अब वो डायरेक्ट अल्तेज़ा नहीं बताता, बल्कि जो उसकी चौड़ाई है उसके साथ कंपैरिजन में बताता है कि जो इसका अल्तेज़ा है 55% दला लार्गेज़ा है, ठीक है। कि लार्गेज़ा का अगर जो चौड़ाई है उसका 55% जो है ये इसकी हाइट है। उसके बाद जो 16 है वो डायामीटर है, जो चेरकियो है, जो रिम होता है सिल्वर कलर का, उसका डायामीटर जो है वो बताता है 16। उसके बाद 87 जो है वो इंदीची दी कारिको, ठीक है, कि इस पर वज़न वगैरह कितना डल सकता है, और वी जो है वेलोसिटी को बताता है, स्पीड को। तो इस तरह से भी आपको पता होना चाहिए। और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि ये लार्गेज़ा जो मैंने बताया था, ये चौड़ाई इस तरह से चौड़ाई की मैं बात कर रही थी। अल्तेज़ा जो है हाइट होती है, ठीक है, ये जो इस तरह इस तरह से जो एरो बना हुआ है, और दियामेट्रो जो है चेरकियों का रिम का, वो इस इस तरह से इसको नापा जाता है। तो सारी मेजरमेंट जो है आपको टायर की पता होनी चाहिए, कोई भी सवाल आपसे कभी भी किया जा सकता है। तो आप जो है जब आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो पूरी तरह से इन चीज़ों के लिए भी प्रिपेयर हों, क्योंकि गाड़ी चलाने से पहले जो है आपसे कोई भी सवाल किसी भी चीज़ के मुतालिक जो है किया जा सकता है, चाहे वो उसकी जो है बाहर की कंडीशन हो, जैसे कि पहले वाले एपिसोड में मैंने बताई थी ऑयल चेंज, ऑयल चेक करना, ठीक है, उसके बाद बताना कि ऑयल का कंटेनर कौन सा है बॉनेट खोल के, और किस में जो है वो ब्रेकिंग ऑयल डलता है, ये सारी चीज़ें, या फिर टायर से मुतालिक भी आपसे सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आने वाली वीडियोस में मैं आप लोग के साथ डिस्कस करूँगी। और जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें जो है मैं आप लोग के साथ जो स्पीए होते हैं, ठीक है, गाड़ी के अंदर, अभी जो दो वीडियोस है उसमें हमने गाड़ी के जो बाहर की चीज़ें हैं उसको डिस्कस किया था, टायर को और जो बॉनेट वगैरह के अंदर क्या चीज़ें होती हैं, या फिर इसके अलावा जो ट्रायंगुलो दी मोबिली मोबिली उसके बारे में भी सवाल किया जा सकता है, उसका किया था। अब इसके बाद गाड़ी के अंदर जो है कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में आपका एग्जामिनर आपसे सवाल कर सकता है।
उसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है spie, ठीक है। तो अगली वीडियो मैं इन पर बनाऊंगी कि इनके बारे में आपसे कौन कौन से जो domande हैं, सवालात हैं, वो आपका एग्ज़ामिनर जो है वो कर सकता है। और जो भी न्यू है प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। और अगर आपने अभी तक जो है आपको पता नहीं है कि मेरे चैनल पे क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं तो मैं बता देती हूँ। कंप्लीट 25 चैप्टर जो है कंप्लीट क्विज़ आपको मिलेंगे, आप यहाँ से फ्री में तैयारी कर सकते हैं। और जिन लोगों ने कर ली है तैयारी या पास कर लिया है तो वो जो guide हैं उसकी तैयारी भी कर सकते हैं, जो कि prima fase जो है जिसमें सवालात किए जाते हैं, उन सारी चीज़ों को मैं डिटेल से जो है यहाँ पर अपलोड करूँगी। तो हम आपसे मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।